इस प्रेक्टिस से नंबर फॉर्ट तो इसके पहले थ्री वीडियो आ चुके हैं उनको भी आप जरूर देखेगा और एक सेट में हम 50 कोश्चिंस कवर करने एक सेट में 50 कोश्चंस तो यह प्रैक्टिस सेट नंबर फॉर है उसके पहले के सारे वीडियो अगर आपने नहीं देखें तो उनको भी आप जरूर देख लीजेगा एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर जरूर कर दिजेगा और अगर अभी तक आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सस्क्राइब जरूर कर दिजेगा स्टार्ट करते हैं वीडियो सबसे पहला कोश्यों है कि हूँ इंटेंसिटी एंड वैल्यूज आर थी डिफरेंट यहां पे फिल इंदा ब्लैंक स्पेस और कलर मिंस्टो यह वैल्यू और इंटेंसिटी हैं यह कलर के तीन क्या चीज है तो कलर की तीन यह जो हू यह फिल्यू है इंटेंसिटी है वैल्यू यह कटर के बारे में क्या बताते हैं तो अप्शन क्या थे यू हो गया इंटैंसिटी है वैल्यू है यह कलर के तीन आयाम है next question आता है when blood glucose is abnormally high what is released from the pancreas जब blood में glucose का level abnormally high होगा means high है तो condition क्या होगी diabetes mellitus ठीक है तब pancreas से क्या secret होगा क्या release होगा जब blood में sugar level high होता है तब release होता है insulin तो insulin और glucagon ये दोनो pancreas से ही release होते है जब blood में glucose का level high होता है तब insulin release होता है और insulin जो है वो blood में glucose का level को कम करने का काम करता है और ये glucagon जो है जब blood में glucose का level कम हो जाता है तो कि insulin release हुआ ठीक है ये से ये glucose है insulin glucose का level high था तब insulin release हुआ और धिरे-धिरे glucose का level कम ले आया अब glucose का level कम है तब यहां से ग्लुकोज के लेवल को उपर ले जाएगा तो यह दोनों एक दुसरे के अपोजिट काम करते हैं तो कि अगर ब्लड में ग्लुकोज का लेवल कम हो गया तो हाइपोगलासीमिय हो जाएगा तो यह भी स्टेट खराब कंडिशन है और हॉइपरगलासीमिय हो गया तो यह भी कंडिशन खराब है तो यह ग्लुकोज ऑगोज इन्सुलिन एक दुसरे के साथ कमपाटिबल हो के काम करते हैं जहां पर insulin की requirement होती है तब insulin secret होता है अब जब glucose level कम हो गया तब glucagon secret होता है तो जब blood में glucose abnormally high होता है तब pancreas से insulin release होता है next question आता है which one of the following is a natural antioxidant इन में से कौन natural antioxidant है तो आगर हम antioxidant की बात करें तो यह ascorbic acid है ascorbic acid को vitamin c भी बोलते हैं और हम antioxidant की बात करें तो vitamin c vitamin a और vitamin e को हम antioxidant बोलते हैं तो यह ascorbic acid is vitamin c तो यह natural antioxidant हो जाएगा next question है the most widely used and controversial flavor enhancer is एक flavor enhancer है जिसको बहुत जादा यूज किया जाता है और इसको यूज करने में कुछ controversies भी है कि इसको यूज करना चाहिए या नहीं यूज करना चाहिए तो options क्या है monosodium propionate sodium propionate sodium benzoate and monosodium glutamate तो monosodium glutamate है इसको MSG भी बोलते हैं और इसको चाइना रिस्टोरेंट चाइना रिस्टोरेंट सिंड्रोम भी बोलते हैं तो यह MSG का सही आंसर है क्योंकि जब monosodium glutamate है यह एक तरह का salt है जो चाउमेन वगरा में यूज किया जाता है बिटर बिटर और sour test के लिए तो यह भी पताया गया कि जब यह monosodium glutamate जब एक्सेस अमांट में यूज किया जाता है तो इससे ड्रिजीनेस स्वेटिंग इंफ्लमेशन यह कुछ चीजें सिंटम्स है जो देखने को मिलते हैं अगर लॉंग टाइम तक monosodium glutamate यूज किया गया है तो monosodium glutamate एक flavor enhancer है जिसको कई सारी countries ने ban करके रखा है उसको यूज नहीं करना है तो इसको चाइनीज restaurant syndrome भी बूलते हैं next question है an outline of activities so arranged to enable effective execution of the program कोई program है उसको effectively कैसे execute करना है उसकी एक outline बनाई है लाइक कोई program है अभी जैसे exam आने वाला है GIC का अगर जिसे आपके पास दस दिन का time है तो आपने दस दिन के लिए एक अच्छा सा plan बनाया है कि आपको कैसे कब किस time पे कौन सा subject पढ़ना है कभी क्या revise करना है तो मिन्स आपने एक अच्छा सा plan बना के रखा उसको execute कर रहे है तो plan बढ़ाया है ना तो जो भी हमारा work है मिन्स हमारा which of the following is an example of dry heating method इन में से dry heating method का example कौन सा है तो options के ब्रॉइलिंग, blanching, steving, poaching, dry heating method means ऐसा heating method या ऐसा cooking method जहां पे water या moist की मुल्दाब water, steaming या moisture कुछ भी use नहीं हो रहा है वो उसको हम बोलते हैं dry heat method तो ब्रॉइलिंग जो है ये dry heat method में आता है बाकि blanching है steaming है, poaching है ये सभी moist heat method है the red color of tomato is due to the presence of जो tomato का red color है ये किसकी presence की वज़े से होता है options है keratonide, lycopene, chlorophyll या anthocyanin तो जो tomato में red color होता है वो होता है lycopene की वज़े से carotene ये carrot में पाया जाता है means orange color आता है chlorophyll ये plants में पाया जाता है ये green color देता है anthocyanin इससे dark red violet blue color का color आता है तो वहां पर होता है anthocyanin लाइक वरेंजल है बैंगन है बैंगन में anthocyanin होता है तो tomato में अगर red color की हम बात करें तो या आता है lycopene से next question क्या है employee to rural people is insured for hundred days in which of the following program means का ऐसा कौन सा employment है rural people के लिए जिसमें उनको 100 दिन का काम means confirm है कि उनको 365 days में 100 दिन का काम तो मिलेगा ही मिलेगा तो यह है इसमें बताया गया है यह रूरल employment scheme है जिसमें बताया गया है कि जो रूरल people हैं उनको पूरे year में means पूरा year means 365 days में 100 दिन का compulsory काम मिलेगा ही मिलेगा तो पहले यह था नरेगा बाद में हुआ है इसमें महात्मा किया गया तो यह दोनों यह आपको बताने हैं कि नरेगा कब आया और इसको रिनेम कम किया गया so next question है the food item जो भी food item है is known for acting as a good buffering agent उसको अच्छे उसको buffering agent की नाम से जाना जाता है buffering agent means जो जो चीजें है अगर acid है तो उसको neutralize कर देना basic है तो उसको भी neutralize कर देना means जो acid और base और acid और base दोनों condition में काम करता है चीजों को neutralize करने के लिए उसको हम बोलते हैं buffering agent options क्या है soft drink milk fruit juice fruit juice none of these तो अगर हम अच्छे buffering agent की बात करें तो उसके लिए use होता है milk ठीक है तो जो milk है यह acid और basic दोनों condition में काम करता है अब अगर stomach में अगर हम बात करें acidity हो रही है तो उसको अगर milk दिया जाता है तो वह acidity की condition ठी हो जाती है वो उसमें neutral pH पर आ जाता है या फिर ज्यादा basicity हो रही है तब भी मिल्क देते हैं और उसको वो neutral condition पर ले आता है तो मिल्क को अच्छा buffering agent कहा जाता है next question आता है the maximum amount of starch of wheat kernel is present in जो wheat kernel है जो गेहूं है ठीक है गेहूं की जो layers है सारी उन में से सबसे ज़्यादा starch किसमें present होता है तो बताया गया कि जो गेहूं का kernel है उसमें सबसे ज़्यादा starch कौन सी layer में होता है और starch कहां पर पहुँद होता है बाती है तो आफ्सें क्या है bran, indosperm, alleron layer या gerb यह पहले तो कि इसबसे इंटर्णल part है सबसे आउटर प्रापार्ड होता है बान उसके बाद आती हैways alleron layer फिर आता है endosperm तो यहाँ पέλ बात कि इसमें रिच होता है तो इंडो स्पर्म में स्टार्ट जो है वो रिच होता है तो मिलार्ड रीक्शनeresult in browning of food due to interaction between अगर हम बात करें मिलार्ड रीक्शन तो तो मिलार्ड रिक्शन से brown color आता है फूड में और यह brown color किसके कि si interaction की वज़े से आता है तो options क्या है sugar and amino acid oxidation of phenolic compound heating of carbohydrate none of the above तो जब हम बात करते हैं मिलाड रेक्षंञ की जिससे ब्राउणिंग कलर आता है जब सुगर और ग्लूकोज शुखर आपिन्स प्रोटीन देखो नीचे में कभी-कभी नीचे बरतन में मिल्क जो है चिपकने लगता है वहां पे जब इसको खुरिचते हैं तो उसमें से वह ब्राउन कलर की लेयर निकड़ती क्योंकि मिल्क में प्रोटीन भी होता है और अगम बात कहें सुगर की तो सुगर लैक्टोस के फॉर्म में लग सकते हैं क्डोस लिख सकते हैं यहां पर अम्नो ऐसेट अगर इन में वर्ट रहें डेते हैं तो आप्शेन सही बीइन सब्सटाइब कॉश्यंस इ DAY जिससे चीज तो प्रोटीन की उनिट को मिल के बना है किस दो इना बनते है तो कॉटन की जो बेशींत है व हो गई आता है the substance जो responsible है for jelly making in fruit is the fruit में ऐसा कौन सा substance है जिससे jelly बनाने में help करता है options क्या है protein fighting pectin या kretin तो fruit में जब pectin present होता है यह pectin जो है jelly बनाने में help करता है pectin jelly बनाने के लिए सबसे important substance है अगर pectin नहीं होगा तो jelly formation नहीं होगा तो pectin जो है jelly बनाने के लिए बिल्कुल essential है food are spoiled by the action of जो food है वो किसके action से जो है वो खराब होते है या spoil होते है options क्या है microorganism enzyme insects यह spelling थोड़ी सी गलत हो गया all of the above तो food जो है वो microorganism के action से spoil होते है तो यह क्या है food जो है यह microorganism के action से जब food पे जब microorganism का action होता है तब यह spoil होते हैं तो next question क्या है continuous method of posturization have advantage over batch method as it is more अगर हम बात करें यहां पर posturization method की बात कर रहे हैं तो posturization method में क्या है एक तो यह continuous method है और दूसरा batch method है तो यह दो method है posturization के और अगर अगर आपको posturization के बारे में full detail में पढ़ना है तो इसकी भी एक वीडियो हमने with point with explanation के साथ इसकी वीडियो चैनल पर available है और उसका link भी आपको उपर i button पर मिल जाएगा तो आप दोनों में से कहीं से भी जाके इसको पूरा गर पॉस्टराजिशन के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आप वहां से उसको देख सकते हैं तो यहां पर बात क्या किया गया है continuous method और batch method अगर हम compare करें तो batch method अच्छा क्यों है time saving है energy saving है both the above या none of these तो अगर हम batch method की बात करें तो यह both of the above time saving भी है और energy saving भी है क्योंकि batch method को हम high temperature short time method भी बोलते है हाई temperature short time continuous method में जो temperature है वो कम होता है तो next question क्या है the agent responsible for flavor और इन में से कौन से agent जो है वो flavor के लिए responsible होते हैं तो esters, aldehyde, ketone, all of the above तो इसका answer जो है वो all of the above जो है वो correct answer हो जाएगा next question है Shri T. Prakasan initiated the firka development scheme in the year तो जो firka development scheme है इसको T. Prakasan ने start किया था और कब इसको start किया था तो इसको start किया था 1946 में जो firka development की scheme है यह 1946 में start हुआ था और इसको start किया था T. Prakasan ने next question आता है the temperature generally used to store the frozen food is जो frozen food को store करने के लिए normally कितना temperature यूज के राता है अगर हम frozen food की बात करें तो अगर आप मॉल में जाएं तो वहां पर देखो बड़े बड़े deep freezer होते हैं उसमें frozen food रखे होते हैं तो उसको हम बोलते है frozen foods जिनको बहुत low temperature पे स्थोर करके रखा जाता है तो उनका temperature क्या होता है माइनस 18 डिग्री विच्व फॉलोइंग कंपाउंड इस एड़ेट तो ऑईल तो अवाइड रैंसिडिटी होती है अब यह रैंसिडिटी होती कैसे है जब ऑईल में moisture का incorporation होगा या air आ जाएगी oil में या moisture आ जाएगा तब होती है रैंसिडिटी हमाई पास options क्या है vitamin A, B, H, T, B, H, A, vitamin C, B, H, T means butylated hydroxy taulein, B, H, A means butylated hydroxy anisole और vitamin C अब oil है तो oil में कुछ हम moisture यसी चीज तो यूज नहीं कर सकते है विटामिन C जो है यह क्या है यह water-soluble है तो oil के साथ तो react करेगी ही नहीं करेगी और B, H, T और B, H, A यह दो अब oil में मिलाए जाएगी तो वहां से rancidity कम किया जा सकता है next question क्या है H, T, S, T process of posturization involve heating at H, T, S, T means high temperature short time जो process है posturization की उसमें कितना temperature use होता है तो जो high temperature short time process है posturization की उसमें 72 degree centigrade for 15 seconds के लिए temperature यूज किया जाता है और यह दिया यहां पर 150 degree centigrade for 1 second तो कहीं कहीं पर यह 149 degree centigrade भी लिखा होता है यह होता है ultra high temperature UHTS ठीक यह ultra high temperature होता है 149 से 150 दोनों में से जो दिया हो आप उस पर correct जाएगा और अगर हम high temperature की बात करते हैं तो यह 72 degree centigrade for 15 seconds next है saffron can be used as saffron केसर को कैसे यूज किया जा सकता है options क्या है as a flavoring agent coloring agent both of the above यह none of these तो हमने बहुत सब को पता है कि केसर को हम यह जो saffron है उसको as a flavor agent as a coloring agent दोनों में यूज करते हैं तो इसका both of the above answer जो है वो correct हो जाएगा अगर हम 22 question next question की बात करें तो क्या है first step in management is management का first step क्या है तो बिल्कुल सिंपल है management की first step है वो planning होता है food poisoning is a illness caused by food poisoning जो बिमारी है वो किसकी वज़े से कौज की होती है किसकी वज़े से होती है options है microorganism toxins present in food certain plants and animal none of the above जो food poisoning होती है वो microorganisms की वज़े से होती है next question अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो like and share जरूर कर दीजेगा अगर अभी तक आपने चैनल सिस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सिस्क्राइब को जरूर कर दीजेगा हम आगे के questions देखते हैं कि हमाँ पास total 50 questions हमको solve करने तो आगे देखते हैं और कितने questions है next question आता है for children room जो children है उनके room के लिए the height of the storage unit should be कुछ अगर storage unit या rack वगएरा लगा रहे हैं तो children के room में तो उनकी height कैसी होनी चाहिए fixed होनी चाहिए adjustable होनी चाहिए less होनी चाहिए none of the above तो जो बच्चे हैं उनकी height time to time increase होती रहती है एक certain time तक ठीक है अगर बच्चों का room है तो उसमें अगर जो storage unit लगा दिया अगर fixed कर दिया तो लाइक जब बच्चा five year का था तो उसकी height के recording storage unit fixed कर दिया बलकूल अब बच्च प्रोब्लम होगी तो जो children के room में जो storage unit लगाते हैं वो adjustable होने चाहिए height के according कि गर height बढ़ रही है तो उसके according जो भी रैक्स है उनको easily adjust किया जा सके next question आता है benzoic acid is not very much effective against इन में से benzoic acid जो है किसके against बहुत ज़्यादा effective नहीं है तो options के हैं yeast, mold, bacteria, all of the above तो गर हम benzoic acid की बात करते हैं तो ये bacteria के against बहुत ज़्यादा effective नहीं होता है following is an example of bacteriostatic method यहाँ पर दो method होते हैं एक होता है bacteriostatic एक होता है bacteriocidal तो ठीक है आपको यहाँ से देखना क्या static means किसी भी चीज को वो जिस state में है उसी state में रखना उसको हम बोलते static तो बचा क्या दूसरा bacteriocidal means bacteria को kill कर देना इसमें जो bacteria जिस state में है उनको इसी stage पे बिल्कुल stop कर देना कि उससे ज़्यादा उनके activity नहीं होगी दूसरा है bacteriocidal means bacteria को बिल्कुल kill कर देना तो यह दो method हो cleaning, drying, sterilization, irradiation हम यहां पर बात कर रहे है bacteriocidal means bacteria को kill नहीं करना है bacteria की जो stage है उनको वहीं पे stop कर देना है तो इसका option हो जाएगा drying क्योंकि अगर cereals हैं उसमें कुछ amount of moisture present होता है जब उनमें moisture का amount ज्यादा हो जाता है तो bacteria perspective हो जाते हैं काम करने लगते हैं और यहीं जब जो cereals हैं उनको dry कर दिया जाता है moisture का level कम हो जाता है तो जो bacteria थी उनके जहां पर जो भी उनकी जितनी वी activity हो रही थी वह वहीं पर stop हो जाती है तो यह हो गया bacteriostatic method is drying बाकि caning, sterilization, irradiation यह सब bacteriocidal method है जिनमें bacteria को kill कर दिया जाता है next question आता है amobic dysentery is caused by जो amobic dysentery है यह किसके द्वारा होती है कौन इस amobic dysentery को cause करता है तो options क्या है bacteria, virus, protojoa या fungi तो जो हम बात करते हैं गर amobic dysentery की तो यह cause किया जाता है protojoa की वजए से keeping a watch on what is going on at the production service sector is called जो production service sector है उस पे क्या काम हो रहा है उसको प्रोड़क्शन सर्विस देखना यह किसका काम होता है यह काम होता है supervising का means जो भी organization है यह जो भी workplace है वहां पर जो काम हो रहा है उसको देखते रहना यह किसका काम होता है यह काम होता है supervisor का means supervise करना next question आता है the essential commodity act was enacted in the year जो essential commodity act है वो कौन से year में आया था तो गर हम बात करते है essential commodity act की तो ये जो है ये Erica 1955 में आया था और essential commodity act था क्या ये essential commodity act ये था कि जो भी essential चीजें है basic human life के लिए जो चीजे essential हैं उनकी काला बाजारी नहीं होनी चाहिए वो हर एक human being तक वो इसली पहुंच सके इसके लिए आया था essential commodity act यह आया था 1955 में उसके बाद red palm oil is a source of देखो एक तो red है दूसरा oil है means यह water soluble तो है नहीं तो options हमारे पास क्या है इस्कॉर्बी केसिड राइवो फ्लेविन बीटा के रोटीन या और अबब तो red palm oil एक तो यह water soluble नहीं है तो जो इस्कॉर्बी केसिड राइवो फ्लेविन यह दोनों तो water soluble है तो कोई चांस ही नहीं कि oil में होगा उसके बाद बचा क्या बिटा करोटीन जो क्यों होता है विटामिन ए बिटामिन ए का प्रिकर्षर ठीक है प्रोविटामिन ए तो यह होता है fat soluble the red palm oil किसका source होता है बिटा करोटीन का source होता है next question है the ability to understand the feeling of others दूसरे की feeling को समझने की जो ability होती है उसको हम क्या कहते हैं तो options क्या है empathy, sympathy, perspective taking या फिर all of these देखो जो इसका answer होगा वो है empathy, empathy means जो दूसरे क्या सोच रहे हैं उनकी क्या feelings हैं खुद को उनकी जगह पे रखके देखना तब वो जो feeling आती है उसको हम बोलते है empathy तो यहाँ पर यही बात की गई कि दूसरे की feeling को समझना हम समझे के कैसे, जब हम खुद को situation में रखके सोचेंगे तब हम जाके समझेंगे कि feeling क्या है sympathy means किसी को करुना भावना दिखाना कि अगर किसी को problem है तो उसको थोड़ा सा motivate करना तो यह हो जाता है sympathy तो इसका जो correct answer क्या है वो है empathy next question आता है characteristic of food which can be identified by use of sense means जो food के characteristic है जो food की विसेश्थाएं है उनको हम अपने senses के द्वारा जो हमारे इंद्रियां हैं उनके द्वारा identify करते हैं उसको हम क्या करते हैं अब हम sense use कर रहे हैं five senses को use करके हम food की quality को या food की जो विसेश्थाएं है उनको identify कर रहे हैं तो हम उसको बोलेंगे sensory qualities जहां पर हम chemical के थुरू उसका chemical composition देखते हैं तो वो होता है chemical qualities physical qualities हम जहां पर देखते हैं या किसी भी चीज़ की जो उपर surface की quality है मिन्स हमने surface को touch किया वो हमको कैसा feel हो रहा है soft है, hard है, rough है तो यह सब क्या है? यह आते हैं texture तो जो भी surface quality की हम बात करते हैं तो वहाँ पर आता है texture next question आता है give a scientific term for cracking at the angle of mouth mouth means mouth के angle पे angle means lips के जो corner है lips पे जो corner में angle बनते हैं उनमें cracking आ रहा है तो उसके लिए scientific term क्या use करते हैं यह मूच्छी सर्दियों में होता है जब सर्दियों में dryness हो जाती है तब lips के corner पे cracking आ जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? glossitis, angular stematitis dermatitis या फिर telegraph तो जब mouth के angle पे जो cracking आ जाती है हम बोलते हैं angular stematitis glossitis क्या है? जो tongue है tongue में जब redness आ जाती है tongue पे swelling हो जाती है उसको हम बोलते है glossitis अब माऊथ के जब angle पे cracking होती है उसको हम बोलते है angular stematitis यहाँ पे आया है dermatitis और pellagra तो आपको बताना यह है कि जो dermatitis है और palagra है ये कौन से vitamin की deficiency diseases है तो अभी आपके पास question क्या हो गए दो, एक तो dermatitis और palagra ये कौन से vitamin की deficiency disease है, दुसरा नरेगा कब आया था, कौन से year में आया था और उसका जो नाम change हुआ है नरेगा से मनरेगा हुआ है तो ये कब हुआ, तो वो दोनो year आपको बताने है नरेगा आया कब था, उसका नाम कब change हुआ, उसके बाद ये dermatitis और palagra जो है, ये कौन से vitamin की deficiency disease है तो ये दोनो answer आपको comment section में देना है next question है, megaloblastic anemia, तो ये megaloblastic anemia का है, तो iron deficiency anemia है, protein deficiency anemia है, folic acid या फिर ascorbic acid, तो हम यहाँ पर बात कर रहे है, megaloblastic anemia की जो की folic acid की deficiency से होती है, और इसको हम nutritional deficiency anemia भी बोलते हैं अब ascorbic acid का क्या काम है ascorbic acid जो है, वो iron के absorption में help करता है, और यहाँ पर है megaloblastic anemia, जो की folic acid की deficiency से होती है next question क्या है, maximum resiliency is found in, resiliency means flexibility, हम बोल सकते हैं कि कोई कपड़ा लिया, उसको बिलकुल deform कर दिया, खराब कर दिया, बिलकुल crease कर दिया, उसको छोड़ दिया, फिर से वो वापस अपनी proper shape में चला जाता है, उसको हम बोलते है resiliency, like कोई nylon को top है आपके पास, उसको आपने एक बिलकुल soft सा हो गया, बिलकुल मुठी में पकड़के, उसके बाद आपने छोड़ दिया, उसको hang किया, वो वापस अपनी shape में आ गया, तो इसको हम बोलते है resiliency, तो कौन सा fiber जिसमें resiliency जो है, बहुत अच्छी होती है, तो wool में जो resiliency है, वो maximum होती, क्योंकि देखो, wool जो sweaters है, उनको fold करके रख दिया, पूरी समर रखे रहते हैं, उसके वाज़ेब उनको निकालो, तो उनने fold के निसान पढ़ जाते हैं, बट उनको जैसे ही पानी में धो के, सुखाते हैं दूप में, तो उनके वो सारे निसान जो है, वो निकल जाते हैं, means, wool जो है, वापस अपने shape में आ जाता है, तो इसको हम बोलते हैं, resiliency next question है, fullness in garment can be achieved by the use of तो fullness, fullness means बहुत ज़्यादा घेर देना, और कपड़े में space देना, उसको हम हम बोलते हैं, fullness हमाई पास options क्या है, darts, pleats, tucks, all of the above तो अगर हम बात कर रहे हैं, fullness की, उसके लिए हो जाएगा, pleats हम pleats को use करते हैं, जहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा घेर देना होता है, या फिर जहाँ पर हमें ज़्यादा आराम चाहिए होती है या कपड़ों में थोड़ा सा loose पन देना होता है loose रखना होता है, वहाँ पर हम देते हैं pleats, और अगर हम बात करें, darts की और tucks की, तो darts और tucks जो हैं, ये कपड़े में fitting लाने के लिए use किये जाते हैं जब हम कपड़े में fitting लाएंगे तो fullness तो कम ही हो जाएगा फिर यहां से clear हो गया कि जो darts और tucks होते हैं, ये fitting के लिए use करते हैं अजब हम कपड़े को fit कर देंगे बिल्कुल, तो उसमें fullness तो कहीं से भी बचेगा ही नहीं, तो जो pleats हैं ये fullness के लिए use की जाते हैं next question आता है main function of vitamin K in the body is, जो vitamin K है इसका main function क्या होता है body में, options क्या है as an antioxidant, in the blood clotting, in vision, या फिर in synthesis of protein, तो जो vitamin K होता है, ये blood को clot करने में help करता है, अगर vitamin K नहीं है तो blood में clot नहीं होगा blood जो है clot नहीं करेगा तो इससे related disease है, उसको हम बोलते हैं hemophilia, जो की genetically transmitted disease होती है genetic disease होती है hemophilia में जो blood है वो coagulate नहीं करता है अगर जड़ासा भी cut लग गया या चोट लग गया वहाँ से bleeding होना start हो गई तो वहाँ पे जो है blood ये coagulate नहीं करता है और अगर severe blood loss हो गया options है iron, protein, vitamin K या vitamin B12 तो जो human milk है ये iron का poor source होता है next question आता है national population policy was formulated in जो national population policy है ये कब आई थी? तो ये आई थी 1976 में national population policy 1976 में आये थी next question है mahaswari and chanderi saris are from तो अकर हम बात करें mahaswari और chanderi saris की तो ये होती है madhpradis से और madhpradis से हैं पर दिया नहीं तो क्या होगा ग्वालियर तो जो mahaswari और chanderi saris हैं ये ग्वालियर से हैं अंगोरा wool is made from the hair of जो अंगोरा wool है वो किसके hair से बनी होती है तो यह rabbit है अगर option में आपके पास rabbit नहीं है तब आप गोट के लिए भी जा सकते हो बट अगर option में आपको rabbit दिया है तो अंगूरा बूल is made primarily from rabbit और रैबिट option में नहीं है तो आप गोट भी लगा सकते हैं तो अंगूरा बूल सबसे पहले जो है यह rabbit से बनी होती है जो कि बहुत सौफ्ट होती है इसलिए इसका जो प्राइज है थोड़ा सा ज्यादा होता है तो अंगूरा बूल जो है वह rabbit से बनी होती है next question क्या है क्वाशार कर और मैरसमस अर्सवेटट है और अजयर किसे असोशीट होती है इसे इनकी डिफिसेंसी कि से कॉज़ए सी कोला करने का वर मेरसमस होता है तब quasharkar और merasmus होता है तो हमने detail में quasharkar और merasmus के बारे में भी पढ़ा है कि इन में differences क्या होते हैं किसका onset कब होता है किसकी deficiency से quasharkar होता है किसकी deficiency से merasmus होता है तो अगर इसके आपको detailed video देखना है तो उसका link आपको उपर i button में मिल जाएगा तो आप महां से video ज़रूर चेक करिएगा next question है the term of idd means iodine deficiency disorder was introduced by यह term जो है idd means iodine deficiency disorder इसको किसने दिया था यह term तो options है davis osborne and mendel hetagil या midler तो जो idd iodine deficiency disorder है इसको hetagil ने दिया था यह term next question आता है luster of the fabric can be reduced through जो चमक है fabric में जो फैबरिक में जो लस्चर है fibers की fiber की बात कर रहे हैं आपर तो जो fiber में जो लस्चर है उसको किससे कम किया जाता है मिस्ट जो fiber में जो चमक है उसको कैसे कम किया तो options क्या है sodium hydroxide titanium dioxide diphosphate या potassium dichromate तो fiber की लस्चर कम करने के लिए Titanium Dioxite जो है use किया जाता है denier is the term applied to the strength of जो denier ये है टर्म जो कि strength के लिए apply कि जाता है तो किसकी strength के लिए apply कि जाता है option है fiber yarn fabric and cotton तो जो denier है यार्न की strength के लिए apply कि जाता है और यहाँ पर अगर हम fineness की बात करते हैं कि fineness के लिए तो yarn count fineness के लिए count होता है और जो हम strength की बात करते हैं उसके लिए यूज़ होता है denier और yarn की strength के लिए denier use करते हैं next question आता है the vitamin जो की necessary है for the synthesis of visual purple यहां पर बात किसी हो रही है vision की vision means eye तो eye से related कौन सी vitamin है A की vitamin है जो की है vitamin A means अगर जहां पर भी आई से related बात हो रही है तो वहाँ से simply वाज आएगा vitamin A fresh fruits and vegetables are included in the diet as जो fresh fruits और vegetables हैं वो diet में क्यों include के जाते हैं इनका function क्या है body building foods, energy giving food या फिर protective food या फिर all of the above तो fruits और vegetables जो हैं ये rich होते हैं minerals और vitamins में जो की काम करते हैं as a protective food तो protective food के लिए fresh leafy vegetables and fruits को जो है diet में include किया जाता है next question आता है example of high density fiber is अगर हम बात करें याँ पर density की तो इसमें अगर हम बोले reference में क्या लेते हैं तो reference में ली जाती है water की density जिसको specific density बोलते हैं वो density होती है एक अगर किसी जिसकी density जो fiber की density एक से कम होगी वो पानी के उपर float करेगा और जिसकी density एक से ज्यादा होगी वो पानी में नीचे बैठ जाएगा तो यहाँ पर बात की गई है high density की means जिसकी density एक से ज्यादा होगी और जब एक से ज्यादा होगी density तो पानी में नीचे बैठ जाएगा, तो options क्या है, glass, cotton, acrylic या फिर nylon, तो अगर हम यहाँ पर बात करें high density की, तो glass जो fiber है, glass fiber की जो density है वो ज्यादा होती है, the only fiber which contains sulfur is, इनमें से कौन सा fiber है, जिसमें sulfur होता है, तो options क्या है, cotton, jute, silk या फिर wool, तो जो wool होता है, wool में sulfur होता है, wool ही एक ऐसा fiber है, जिसमें sulfur जो है, वो present होता है, तो आपके लिए question था, एक नरेगा, नरेगा कौन से year में आया, और उसका नाम change होके नरेगा से, मनरेगा कब हुआ, तो यह दोनो year आपको बताने हैं, उसके बाद, dermatitis और palagra, यह कौन से vitamin की, deficiency disease है, तो विटामिन का नाम बताना है आपको, नरेगा का, नरेगा का year कब, कौन से year में नरेगा आया, और उसका नाम कब change वगा, तो यह दोनो year बताने हैं आपको, उसके बाद, जो palagra और dermatitis, जिस भी vitamin की deficiency से होते हैं, उस vitamin का नाम बताना है आपको, तो यह हो गए 50 questions, जो कि complete हो गए, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो like and share जरूर कर दीजेगा, अगर अभी तक आपने channel subscribe नहीं किया है, तो channel को भी subscribe जरूर कर लीजेगा, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, wish you all the very best, good luck, bye bye